हेलो दोस्तों, Geo Guruji Classes में आपका स्वागत है। मैं Rohit Sharma, सब्जेक्ट अपना ज्योग्राफी। देखिए, हम पढ़ रहे थे राजस्थान का अपवाह तंत्र, जिसके अंतर्गत राजस्थान की प्रमुख झीलें चल रही थी और उसके अंतर्गत भी हम मीठे पानी की झीलें हम पढ़ रहे थे। अब तक हमने सात मीठे पानी की झीलें पढ़ चुके हैं। आज हमारे पास में जो झील है वो है राजसमंद झील, ठीक है, और उसी के साथ में एक झील और है नंद समंद झील, ठीक है। इन दोनों झीलों की हम बात करेंगे, क्या इसकी विशेषताएं हैं, कहां पर ये उपस्थित है, किन नदियों पर उपस्थित है और इसका निर्माण काल की बात करेंगे, ठीक है। तो सामने टॉपिक डाल लीजिए, राजस्थान का अपवाह तंत्र और राजस्थान के अपवाह तंत्र के अंतर्गत राजस्थान की प्रमुख झीलें। सेकंड पॉइंट चल रहा था अपना मीठे पानी की झील, ठीक है, या मीठे पानी की झीलें, जिसमें आज अपना पॉइंट है आठवां, और वो पॉइंट है राजसमंद झील। राजसमंद झील। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं राजसमंद झील कौन से जिले में मौजूद है। अब आपको बता दूं, ये राजसमंद जो झील है, ये राजसमंद शब्द जो है इसी जिले के ऊपर आधारित है, मतलब राजसमंद जिले पर ही इस झील का नाम रखा गया, ठीक है। तो लिख देंगे अपन राजसमंद झील राजसमंद जिले में स्थित मीठे पानी की झील है, ठीक है। मतलब ये राजसमंद झील जो है वो राजसमंद जिला है। राजस्थान के जितने भी जिले हैं उनमें एक जिला जो है वो राजसमंद जिला, जिसके अंदर एक झील है, उस झील का नाम जो है वो इसी झील जिले के ऊपर रखा गया और वो नाम है राजसमंद झील, ठीक है। अब हम बात करते हैं इस झील के निर्माण की स्थिति की, इसका निर्माण किसने करवाया और कब करवाया, ठीक है। तो बात करेंगे निर्माण की। इस झील के निर्माण का कार्य, तो अब मैं कार्य की बात करूं तो एक महाराणा हुए जिनका नाम था महाराणा राज सिंह। महाराणा राज सिंह ने ही इस झील का निर्माण कार्य करवाया, ठीक है। इसका निर्माण महाराणा राज सिंह ने करवाया। ठीक है, ये महाराजा थे। राजसमंद के अंदर जो ये झील थी उसका काम जो करवाया, उसका निर्माण कार्य जो करवाया वो राज सिंह महाराणा थे। अब देखिए निर्माण के समय की बात कर लेते हैं। निर्माण समय मतलब काल की बात कर लेते हैं कि कौन से काल के अंदर इस झील का निर्माण कार्य किया गया। तो उन्नीस सौ बासठ से लेके, सॉरी, सोलह सौ बासठ से लेकर सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में इस झील का निर्माण कार्य किया गया। ठीक है, सोलह सौ बासठ से, ठीक है, और सोलह सौ आपके छिहत्तर ईस्वी ईस्वी में निर्माण हुआ। क्लियर? ठीक है, किसने करवाया? राज सिंह ने करवाया। कब करवाया? उन्नीस सोलह सौ बासठ से लेके सोलह सौ छिहत्तर के बीच में इस झील का निर्माण कार्य किया गया। ठीक है, अब हम बात करते हैं नदी की, कि यह झील किस नदी पर उपस्थित है। तो मैं बता दूं आपको, गोमती नदी जो है उस नदी के किनारे पर यह झील उपस्थित है। ठीक है, कौन सी झील? राजसमंद झील। और कौन सी नदी पर? गोमती नदी के ऊपर इस झील का निर्माण हुआ। क्लियर? अब आपको बता दूं, निर्माण किया गया मतलब ये कृत्रिम झील थी, क्योंकि इसे बनाया गया था राज सिंह, महाराणा राज सिंह के द्वारा, तो कृत्रिम झील हुई और गोमती नदी के किनारे पर इस झील का निर्माण कार्य किया गया। तो इससे ये पता चलता है कि ये नदी कृत्रिम थी। ठीक है, अब यहां तक उतार लीजिए, फिर मैं बताऊंगा आपको इस झील की कुछ विशेषताएं हैं, वो धार्मिक हो चाहे वहां किस प्रकार की व्यवस्थाएं थी उसकी भी बात करेंगे। डायग्राम से मैं समझाऊंगा कि कैसे इस निर्माण का कार्य पूरा किया गया। ठीक है, तो यहां तक आप उतार लीजिए और टॉपिक डाल लीजिए राजसमंद झील की विशेषताएं। डाल लीजिए राजसमंद झील की विशेषताएं, तो टॉपिक डालेंगे विशेषताओं का। देखिए पहली विशेषता क्या है झील की, सुन लीजिए। देखिए यहां पर एक शब्द आता है नो चौकी पाल। ठीक है, लिखेंगे नो चौकी पाल। ये क्या है तो सुन लीजिए, ये इस झील में उपस्थित है। राजसमंद झील के उत्तरी भाग को क्या कहते हैं? नो चौकी पाल कहा जाता है। ठीक है, लिखेंगे इसको राजसमंद झील के उत्तरी भाग को क्या कहा जाता है? नो चौकी पाल कहा जाता है। क्लियर? मतलब राजसमंद झील का जो उत्तरी भाग है, ठीक है, उस उत्तरी भाग को क्या कहा गया है? नौ चौकी पाल। देखिए ये जो झील बनाई गई थी उसका प्रथम उद्देश्य क्या था? यह अकाल राहत के लिए बनाई गई देश की प्रथम झील थी और ये झील कृत्रिम थी। ठीक है, लिखेंगे इसको भी। यह अकाल राहत के लिए बनाई गई भारत की प्रथम कृत्रिम झील है। समझ में आई बात? अकाल की राहत के लिए इस झील का निर्माण करवाया गया था। अच्छा, अब बात करते हैं धार्मिक महत्व की, तो मैं बता दूं इस झील के पास में स्थित धार्मिक स्थल भी है और दो मंदिर यहां पर मौजूद है। एक है द्वारकाधीश मंदिर और एक है घेवर माता का मंदिर। ठीक है, ये दो धार्मिक स्थल इस झील के किनारे पर स्थित है या पास में स्थित है। इसको मेंशन कर लेंगे अपन। इस झील के पास दो धार्मिक स्थल उपस्थित है। पहला द्वारकाधीश मंदिर और दूसरा है घेवर माता का मंदिर। ठीक है, ये इसकी विशेषता है। यहाँ पर दो धार्मिक स्थल मतलब मंदिर यहाँ मौजूद है। आपको मैं बता दूं इस झील के किनारे सूर्य घड़ी के अवशेष भी प्राप्त हुए हैं। मतलब ये पहले देखो घड़ी तो चलती नहीं थी, ठीक है, आज तो कई तरह की टेक्नोलॉजी आ गई, लेकिन पहले क्या होता था कि व्यक्ति एक घड़ी की आकृति के अंदर डिजाइन करके और कुछ जैसे दीवारों पर या ज़मीन पर ऐसे कुछ अवशेष बना दिए जाते थे, या कह दीजिए कुछ डिजाइन ऐसी बना दी जाती थी जिससे कि हमें पता चल जाता था कि इस टाइम पे ये समय हो रहा है। तो इस झील के किनारे ऐसी ही समय ज्ञात करने के लिए सूर्य की घड़ी के अवशेष इस झील के किनारे मिलते हैं। ठीक है, इसको मेंशन कर लेंगे अपन। इस झील के किनारे सूर्य, ठीक है, सूर्य घड़ी के, सूर्य घड़ी के अवशेष प्राप्त हुए हैं। आगे बात समझ में। और देखिए इस झील के निर्माण में सर्वाधिक लोग लगे थे, साठ हजार से अधिक लोगों का योगदान इस झील को बनाने में लगा है। इसको भी मेंशन कर लीजिए, ठीक है, इसको मेंशन नीचे कर देता हूं। इस झील के निर्माण में साठ हजार से अधिक लोगों का योगदान रहा है। क्लियर? आगे बात समझ में? तो इस तरीके से एक बार रिपीट कर देता हूं, दोबारा सुन लीजिए। विशेषताओं की बात करें तो नौ चौकी पाल यहां मौजूद है। ये कहां पर उपस्थित है? राजसमंद झील के उत्तरी भाग को हम नौ चौकी पाल कहते हैं। ये अकाल राहत के लिए बनाई गई भारत की प्रथम कृत्रिम झील है। इस झील के पास दो धार्मिक स्थल है, एक का नाम है द्वार द्वारिकाधीश मंदिर और दूसरा है घेवर माता का मंदिर। इस झील के किनारे सूर्य की घड़ी के अवशेष भी प्राप्त होते हैं और इस झील के निर्माण में साठ हजार से अधिक लोगों का योगदान इसको बनाने में लगा है। ठीक है, तो इस तरीके से अपना ये राजसमंद वाला टॉपिक कंप्लीट होता है। इसको मैं एक छोटे से डायग्राम से भी समझाता हूं, ठीक है ना, यहां तक आप उतार लीजिए। देखिए वो छोटा सा डायग्राम क्या है, सामने देख लीजिए। जैसे कि मान लीजिए ये आपकी अरावली पर्वतमाला है, यहां से जैसे कि गोमती नदी निकलती है, ठीक है, कौन सी नदी निकलती है? गोमती नदी। क्लियर? अब सुनिए आगे, गोमती नदी निकलती है और यहां पर इसका जल जो होता है वो एकत्रित हो जाता है। आगे बात समझ में। अब देखिए यहां पर मैंने एक बात कही थी पाल की, ठीक है, इस तरीके से इसकी आकृति है उतरने की, झील से संबंधित। इसका जो उत्तरी भाग है, ये वाला भाग, ये भाग जो है यहां पर नौ चौकी पाल यहां पर मौजूद है। ठीक है, बात करते हैं आगे की। यहां पर इसके किनारे, इस झील के किनारे, ये झील वाला पार्ट है, ये झील मानिए इसे, और जो ये वाला जो भाग है इसके किनारे वाला पार्ट है, यहां पर कौन सा मंदिर है? आपको बताया कौन सा मंदिर बताया मैंने आपको? द्वारकाधीश। द्वारकाधीश मंदिर यहां पर मौजूद है। ठीक है, और एक मंदिर और है, वो है घेवर माता का मंदिर। ठीक है, और इसके अलावा, इसके अलावा एक झील के किनारे पर यहां पर एक सूर्य की घड़ी, कौन सी घड़ी? सूर्य की घड़ी के अवशेष भी यहां पर प्राप्त हुए। ये सूर्य की घड़ी है, इससे पता चलता है समय का, उस जमाने में भी समय का पता लगा लेते थे। तो इस तरीके से अपना ये डायग्राम भी कंप्लीट होता है। इस तरीके कुछ ऐसा मिलता जुलता झील का जो दृश्य है, ये दृश्य मैंने प्रस्तुत किया आपके सामने। दो मंदिर बताए मैंने आपको, नौ चौकी पाल भी बताया, घड़ी भी बताई आपको मैंने आगे बात में। और मैं आपको बता दूं, ये एक राहत, अकाल के लिए राहत के लिए बनाई गई ये झील थी, जिसका निर्माण कार्य था, इसका निर्माण कार्य कब था? सोलह सौ बासठ से लेके सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में इसको बनाया गया। और किसके द्वारा बनाया गया था? राज सिंह के द्वारा। किसके द्वारा? राज सिंह, राणा महाराणा राज सिंह के द्वारा इसको बनाया गया। सोलह सौ बासठ से सोलह सौ छिहत्तर ईस्वी में बनाया गया। और ये इस तरीके का दृश्य आपके सामने है। इस तरीका का निर्माण कार्य इस नदी के अंतर्गत, इस झील के अंतर्गत किया गया। ठीक है, ये वीडियो यहीं पर कंप्लीट होता है। अच्छा, एक टॉपिक और, एक टॉपिक और बता दूं आपको, एक शब्द और, एक झील और बताई थी मैंने आपको, नंद समंद झील। कौन सी झील? नंद समंद झील। तो नंद समंद झील कहां पर स्थित है? नंद समंद झील जो है वो राजसमंद में ही स्थित है, ठीक है। राजसमंद में स्थित मीठे पानी की झील उपस्थित है, इसको मैं लिख देता हूं यहां पर, ठीक है। ये नौवां बिंदु आपका, ठीक है, नंद समंद झील। इसके अंतर्गत एक छोटा सा ही बिंदु है, इसको हम इस तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं। यह झील राजसमंद में स्थित मीठे पानी की झील है। क्लियर? ठीक है, यहीं पर अपना ये वीडियो कंप्लीट होता है, ठीक है। मैंने डाल दिया नंद समंद झील कहां पर है, राजसमंद में, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट्स करके जरूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जिससे नई नई वीडियो आप तक पहुंचा सकूं। धन्यवाद।